एक जनवरी 2024 से सभी केंद्रीय कर्मियों का DA बढ़कर 50 प्रतिशत कर दिया गया है, परंतु सभी कर्मचारी कंफ्यूज है कि DA 50% होने के बाद भी HRA में बढ़ोतरी होगी या नहीं होगी। जो HRA अभी 9%, 18% और 27% है, वो बढ़कर 10%, 20% और 30% होगा कि नहीं होगा। तो नमस्कार दोस्तों, Gyan Partner चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि DA 50% होने के बाद भी HRA के रेट में बढ़ोतरी होगा या नहीं होगा। तो आइए शुरू करते हैं। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि जैसे ही DA 50% हो जाएगा तो कौन-कौन से अलाउंस बढ़ जाएंगे। उस वीडियो का थंबनेल आपको स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा होगा तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। साथ ही उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो में मैंने बताया था, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है, कि जब सेवेंथ पे कमीशन लागू हुआ था तो जो HRA था वो एक्स सिटी के लिए 24% था, वाई सिटी के लिए 16% था और जेड सिटी के लिए 8% था। साथ ही जैसे ही DA 25% इंक्रीज हो गया, मतलब जैसे ही DA 25% क्रॉस हो गया या 25% हो गया, तो जो हमारे HRA का रेट था वह एक्स सिटी के लिए 27%, वाई सिटी के लिए 18% और जेड सिटी के लिए 9% हो गया था। इसके बाद मैंने वीडियो में बताया था कि जैसे ही DA 50% हो जाएगा तो जो HRA है वह एक सिटी के लिए 30%, वाई सिटी के लिए 20% और जेड सिटी के लिए 10% हो जाएगा। अब क्या है कि DA जो बढ़कर है वह 50% हो चुका है। 1 जनवरी 2024 से DA का जो रेट है वह 50% हो चुका है, एग्जैक्ट 50%, ना 50% से कम है ना 50% से ज़्यादा है, एग्जैक्ट 50% है। और इसकी घोषणा हमारे माननीय मंत्री जो पीयूष गोयल हैं उनके द्वारा की गई है और इस वीडियो को आपने सुना भी होगा। इन्होंने अपने वीडियो को ट्विटर पर भी रखा है, साथ ही सभी न्यूज़ चैनल पर भी चलाया गया था, जिसमें इन्होंने बताया था कि जो DA है वो 50% हो चुका है और इसका जो इफेक्ट है वो HRA पे भी पड़ेगा और HRA जो है वो बढ़कर 10%, 20% और 30% हो जाएगा। लेकिन लोगों के मन में कंफ्यूजन कहाँ पे है कि HRA बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, ये कंफ्यूजन क्यों है और कहाँ पे है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको जो सेवेंथ पे कमीशन का जो रिपोर्ट था वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ एक नज़र में। पूरी रिपोर्ट मैं नहीं आपको दिखाऊंगा, सिर्फ HRA से रिलेटेड सेवेंथ पे कमीशन में क्या बताया गया था वो मैं आपको दिखा रहा हूं। ये यहाँ HRA से संबंधित यहाँ पे उन्होंने रिपोर्ट बताया था कि सेवेंथ पे कमीशन लागू होने से पहले एक सिटी, एक सिटी किसे बोलते हैं जहां पे 50 लाख से ज़्यादा आबादी हो, और वाई सिटी किसे बोलते हैं जहां 5 लाख से 50 लाख के बीच आबादी हो, और जेड सिटी जहां पे 5 लाख से कम आबादी हो। तो सेवेंथ पे कमीशन लागू होने से पहले एक सिटी में 30% HRA था, वाई सिटी में 20% था और जेड सिटी में 10% था। फिर उन्होंने नीचे अपना रिपोर्ट तैयार किया है, उन्होंने क्या क्या स्टडी किया और क्या क्या उन्होंने कैलकुलेशन किया वो सब हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और ये सब जो कैलकुलेशन करने के बाद उन्होंने क्या रिकमेंडेशन दिया है वो हम लोग यहाँ पे देखते हैं। उन्होंने यहाँ पे रिकमेंडेशन दिया कि जो HRA है वह 24%, 16% और 8% होना चाहिए। किसका 24%, 16% और 8% होना चाहिए? बेसिक पे का। किसी भी कर्मचारी का जो बेसिक पे है उसका जो H R A होगा वह एक सिटी में 24%, वाई सिटी में 16% और जेड सिटी में 8% होना चाहिए। साथ ही उन्होंने अगला रिकमेंडेशन इसी पैरा में उन्होंने बताया था कि जैसे ही जो D A है वह 50% क्रॉस कर जाएगा, 50% D A क्रॉस होने पर जो हमारा H R A है वह 27%, 18% और 9% कर दिया जाएगा। यहाँ पर D A 25% क्रॉस होने पर कोई बात नहीं की गई की गई थी रिपोर्ट में। रिपोर्ट में सीधे बताया गया था कि जैसे ही D A 50% क्रॉस करेगा तब जाके हमारा जो H R A है वह 27%, 18% और 9% हो जाएगा। साथ ही जैसे D A 100% अगर क्रॉस करता है तब जाकर H R A 30%, 20% और 10% हो जाएगा। तो ऐसा रिपोर्ट सेवेंथ पे कमीशन में दिया गया था। लेकिन उस रिकमेंडेशन के बेस पे भारत सरकार ने एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया जिसका डेटेड आपको यहाँ ऊपर में दिखाई दे रहा है 7 जुलाई 2017 है, जो H R A से रिलेटेड है। इस ऑफिस मेमोरेंडम में बताया गया है कि जैसे ही सेवेंथ पे कमीशन लागू हो गया है तो एक सिटी में जो H R A है वह 24% होगा, वाई सिटी में 16% होगा और जेड सिटी में 8% होगा। साथ ही यहाँ पर उन्होंने दो नंबर में बताया है कि जैसा मैं पहले भी बता चुका हूँ कि कभी भी H R A चौवन सौ, छत्तीस सौ और अठारह सौ से कम नहीं होगा। किस सिटी के लिए? एक्स वाई जेड सिटी के लिए। साथ ही यहाँ पॉइंट नंबर थ्री में बताया गया था कि H R A का जो रेट है वो रिवाइज कर दिया जाएगा 27%, 18%, 9% एक्स वाई जेड सिटी के लिए। कब? जब डियरनेस अलाउंस जो D A है वह 25% क्रॉस हो जाएगा तब। 25% हमारा D A पहले ही क्रॉस कर चुका था, जो वर्तमान में हमारा H R A अभी है वह 27%, 18% और 9% है एक्स वाई जेड सिटी के लिए। साथ ही इसमें आगे लिखा हुआ है कि फर्दर रिवाइज, उसके बाद फिर से रिवाइज किया जाएगा H R A thirty percent, twenty percent, ten percent जब D A क्रॉस हो जाएगा 50% तब। यहाँ पे जो वर्डिंग डाला हुआ है वो क्रॉस है। सेवेंथ पे कमीशन के रिपोर्ट में भी जो वर्डिंग था वहां पर भी क्रॉसेज लिखा हुआ था कि जब D A 50% क्रॉस हो जाएगा तब H R A को एक बार रिवाइज किया जाएगा और फिर जब 100% क्रॉस हो जाएगा तब फिर H R A में रिवाइज होगा। लेकिन इस ऑफिस मेमोरेंडम के द्वारा एक रिलैक्स दिया गया है कि जहां पर 50% और 100% की बात की गई थी सेवेंथ पे कमीशन में, लेकिन इस ऑफिस मेमोरेंडम में बताया गया है कि नहीं, जैसे ही 25% क्रॉस होगा तब H R A को एक बार रिवाइज कर दिया जाएगा 27%, 18% और 9% में, और जब D A जो है 50% क्रॉस होगा तब H R A में रिवीजन होगा 30%, 20% और 10%। तो यहाँ जो वर्ड है क्रॉसेज है, इसी के चलते एक कंफ्यूजन है कि हमारा D A 50% क्रॉस नहीं हुआ है, हमारा जो D A अभी है वह सिर्फ 50% हुआ है, 50% को क्रॉस नहीं हुआ है। इसीलिए लोगों में कंफ्यूजन हो रहा है कि हमारा जो अभी H R A है वह बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, क्योंकि हमारा जो D A है वह 50% क्रॉस नहीं किया है बल्कि 50% पे आके अटक गया है। तो अगर आप सेवेंथ पे कमीशन की रिपोर्ट की बात करें, चाहे इस ऑफिस मेमोरेंडम की बात करें, तो इससे साफ जाहिर होता है कि हमारा H R A अभी नहीं बढ़ने वाला है, क्योंकि हमारा जो D A है वह 50% क्रॉस नहीं हुआ है। भले ही पीयूष गोयल साहब जी ने भी वहाँ पे अपने बोल दिया था उन्होंने कि जो H R A है उस पर भी इफेक्ट पड़ेगा। अब अगर H R A बढ़ता है तो इसका सिर्फ एक ही कारण होगा कि जो भारत सरकार है वह फिर से ऑफिस मेमोरेंडम एक रिवाइज निकाल सकती है या इस ऑफिस मेमोरेंडम का कोई संशोधित पत्र निकाल सकती है, तभी रिवीजन हो सकता है कि ये जो वर्ड जो क्रॉसेज है उसको यहाँ पर रिच मान लिया जाए, रिचेज मान लिया जाए कि जैसे ही 50% पहुँच जाएगा वैसे ही रिवीजन होगा, तभी ऐसे हमारा जो H R A है वो अभी बढ़ सकता है। नहीं तो फिर या, या तो इस सर्कुलर को देखा जाए या सेवेंथ पे कमीशन का रिपोर्ट देखा जाए तो इससे साफ जाहिर होता है कि जो हमारा H R A है वो अभी बढ़ने वाला नहीं है। H R A एक ही शर्त पर बढ़ सकता है कि अगर भारत सरकार कोई एक रिवाइज लेटर निकाले तब। मैंने अपने पुराने वीडियो में एक चीज़ और मैंने आपको बताया था कि जो कंपोजिट ट्रांसफ़र ग्रांट है वो भी बढ़ जाएगा। जैसे ही D A fifty percent होगा तो जो कंपोजिट ट्रांसफ़र ग्रांट है वो 80% बेसिक मिलता था वो 100% बेसिक हो जाएगा, और जहां 100% ऑफ बेसिक मिलता था वो 125% ऑफ बेसिक हो जाएगा। तो ये भी जो कैलकुलेशन था वह गलत था, शायद मुझे कहीं इंस्ट्रक्शन पढ़ने में कोई गलती हुई होगी, इसलिए मैंने ये बता दिया था आपको, तो इसे भी निरस्त ही माना जाए। कंपोजिट ट्रांसफ़र ग्रांट में कोई भी रिवीजन नहीं होगा, चाहे D A कितना भी परसेंट बढ़ जाए। उम्मीद है आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि लोगों का कंफ्यूजन दूर हो जाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।